सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna expressway Gurudev real estate में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि एयरपोर्ट का काम अब अपने लास्ट स्टेज पे चल रहा है, फेज़ वन का। तो इस टाइम पे आपको बहुत जल्दी जल्दी एयरपोर्ट से नई अपडेट आती हुई दिखेंगी और जैसे ही ये कोई नई अपडेट आती है हम आपके साथ इसे साझा करने के लिए वीडियो लेकर आ जाते हैं। वीडियो के माध्यम से हम आपको सारी अपडेट देते हैं कि क्या नई रिपोर्ट आई है एयरपोर्ट की अपडेशन में, वहाँ के वर्क कंप्लीशन की। तो उसी तरह से आज एक और न्यूज़ आई है एयरपोर्ट से निकलकर, जिसे हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। न्यूज़ आपकी आज की जो है वो थोड़ी अलग है, क्योंकि हमेशा हम एयरपोर्ट के वर्क अपडेशन की बात करते हैं, काम की बात करते हैं कि रनवे पे क्या काम चल रहा है, एटीसी टावर का क्या काम चल रहा है, इस तरह की बातें करते हैं। आज हम आपको वहाँ पे जो फ्लाइट उड़ान भरने वाली है उस पर बात करने वाले हैं, लास्ट टाइम की बात करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। आप ये समझ के चलिए कि जो एयरपोर्ट का फेज़ वन है इसके टेस्टिंग के लिए फरवरी लास्ट वीक तक दे दिया जाएगा। तो आप मान के चलिए कि जो एयरपोर्ट के वहाँ पर काम कर रही है कंपनी, उसको अपना काम फरवरी लास्ट वीक 2024 तक कंप्लीट करके देना है और उसके बाद फिर वो टेस्टिंग डिपार्टमेंट के पास चला जाएगा सिक्स मंथ के टेस्टिंग मोड पे। तो उस पर सारी अपडेट और साथ ही अक्टूबर में, अक्टूबर 2024 में आप यहाँ पे फ्लाइट उड़ते हुए देखेंगे अक्टूबर के मंथ में, तो उस टाइम पे क्या चीज़ें होंगी उसके साथ वो न्यूज़ हम शेयर करेंगे। साथ ही आपको बताते चलिए कि Noida International Airport को डीएक्सएन कोड भी दे दिया गया है। तो अब इस कोड के थ्रू दुनिया भर में लोग Noida International Airport को जानेंगे, डीएक्सएन कोड के थ्रू लोग इसको पहचानेंगे एयरपोर्ट को। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा और भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपको समझ में आएंगी इसमें। नोएडा एयरपोर्ट का कॉमर्शियल इस्तेमाल अक्टूबर 2024 में होगा शुरू। फरवरी 2024 के अंतिम सप्ताह से इस एयरपोर्ट का ट्रायल हो जाएगा शुरू। यमुना अथॉरिटी एरिया के जेवर में तैयार हो रहे Noida International Airport से अक्टूबर 2024 में कॉमर्शियल फ्लाइट शुरू हो जाएगी। पहले ही दिन पैंसठ फ्लाइट जेवर से उड़ान भरेंगे, इनमें बासठ डोमेस्टिक और एक कार्गो और दो इंटरनेशनल फ्लाइट होगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अक्टूबर में ही, अक्टूबर मंथ में यहाँ से फ़्लाइट उड़ना स्टार्ट हो जाएगी। पैंसठ फ़्लाइट की लिस्ट अभी तक आई है कि पैंसठ फ़्लाइट इसमें उड़ेंगी और उसमें आपकी बासठ फ़्लाइट जो रहेंगी वो आपकी डोमेस्टिक रहेंगी, जिसमें से आपकी दो इंटरनेशनल और एक कार्गो फ्लाइट रहेगी। तो ये टोटल पैंसठ फ़्लाइट उड़ेंगी। साथ ही ये फ़्लाइट कहाँ कहाँ के लिए होंगी इसकी लिस्ट अभी आगे सामने आएगी, अभी वो जारी नहीं हुई है। Noida International Airport को अंतर्राष्ट्रीय पहचान डीएक्सएन कोड मिलने के बाद तैयारी और तेज हो गई है।
निर्माण कार्य पूरी तेजी से चल रहा है। फरवरी 2024 के लास्ट वीक में इस एयरपोर्ट का ट्रायल शुरू हो जाएगा। इसके लिए रनवे और ट्रैफ एयर ट्रैफिक कंट्रोलर एटीसी को पहले तैयार किया जा रहा है, जो कि मेन पॉइंट है एयरपोर्ट का। एयरपोर्ट को डीएक्सएन कोड जारी। हाल ही में घोषणा की गई है कि Noida International Airport को दुनिया भर में डीएक्सएन कोड से जाना जाएगा। इंटरनेशनल एयरपोर्ट संगठन ने इस एयरपोर्ट को डीएक्सएन कोड जारी किया है, जो कि बेहद महत्वपूर्ण कोड माना जाता है। दुबई एयरपोर्ट को दुनिया भर में डीएसबी कोड से जाना जाता है और इसे डीएक्सएन कोड से जाना जाएगा। फ्लाइट शेड्यूल, टिकटिंग और बैगेज हैंडलिंग से लेकर कम्युनिकेशन, ऑपरेशन और लॉजिस्टिक को सुव्यवस्थित और विनियमित करने तक यह कोड एयरपोर्ट की पहचान को बरकरार रखने में मदद करेगा। काफ़ी 20 अक्टूबर तक पूरा हो जाएगा एटीसी। 1334 हेक्टेयर में तैयार हो रहा है यह एयरपोर्ट। पहले चरण में 3900 मीटर लंबे एक रनवे के साथ शुरू होगा। इसके लिए 30 मीटर ऊंचा एटीसी टावर तैयार हो रहा है। बताया जा रहा है कि इस टावर को तैयार करने का काम 20 अक्टूबर तक पूरा हो जाएगा। पूरे एयरपोर्ट में एटीसी टावर बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि इसी से एयर ट्रैफिक कंट्रोल होता है और इसके तैयार होने पर फिर ट्रायल के लिए तैयारी शुरू की जाएगी। रनवे पर कंक्रीट डालने का काम शुरू। Noida International Airport पर निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। 3900 मीटर लंबे रनवे पर कंक्रीट डालने का काम भी शुरू हो गया है। एयरपोर्ट की विकासकर्ता कंपनी Yamuna International Airport ने अपने ट्विटर पर अकाउंट से इसकी जानकारी साझा की है। इसी माह एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर का निर्माण पूरा होने के बाद से उपकरण लगाने का काम शुरू हो जाएगा। Terminal Building की आंतरिक सज्जा का कार्य भी दिसंबर तक शुरू हो जाएगा। एक रनवे के साथ एयरपोर्ट से यात्री सेवाओं की शुरुआत होगी। Yamuna international airport limited company airport का संचालन करेगी। तो ये सारी अपडेट है आज की। तो अब आप यहाँ से समझते चलिए बारी बारी कि बहुत जल्दी हम यहाँ पे फ़्लाइट उड़ते हुए देखना शुरू कर देंगे और ये सारी चीज़ें हो रही है एयरपोर्ट पे। अब अगर आप वहाँ पे जाते हो ना तो लोकेशन पे भी आपको काम होते हैं, काफ़ी मतलब दूर से ही चीज़ें दिखना शुरू हो जाती हैं। नेक्स्ट ईयर आप मान के चलिए कि फरवरी में सारा काम ऑलमोस्ट इसका पूरा कंप्लीट करके इसको टेस्टिंग डिपार्टमेंट में देने के बाद आप अक्टूबर में यहाँ से फ़्लाइट का आनंद भी ले सकते हैं। और जैसे ही ये सारी चीज़ें स्टार्ट होंगी वैसे और भी अलग अलग जोन, इसके इंडस्ट्रियल जोन है, रेजिडेंशियल जोन है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा नई लुक देखने को मिलेगा आपको नेक्स्ट ईयर में। इसीलिए हम आपसे ये चीज़ हमेशा कहते हैं कि आने वाले साल में यानी कि अगले साल में बहुत अच्छा एप्रिसिएशन है Yamuna expressway पे। परचेजिंग अगर आज आप कुछ भी करते हैं तो एक बहुत अच्छा रिटर्न आप नेक्स्ट ईयर में यहाँ से ले सकते हैं। तो बैठे बैठे सोचे सोचे वेट मत करिए, ये बेस्ट टाइम है इन्वेस्ट करने का। इन्वेस्टमेंट को प्लान करिए और जो भी परचेजिंग करना चाहते हैं सेफ और सिक्योर जगह से करिए, जहाँ पे आपको ट्रस्ट होता है, जिस जगह पे आपको लगता है कि यहाँ से हमें चीज़ें लेनी चाहिए, उसके लिए आपको उठ के आना पड़ेगा, चीज़ों को सर्च करना पड़ेगा अपने लेवल पे, then आप परचेजिंग कर सकते हैं। साथ ही अगर आप हमारे थ्रू भी कुछ परचेजिंग करना चाहते हैं या हमसे किसी तरह की आपको कोई सहायता की ज़रूरत है, वहाँ पे किसी तरह की इंक्वायरी चाहते हैं, कोई और आपकी रिक्वायरमेंट होती है या जो भी आपकी वहाँ पे क्वेरीज होती है उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके पास स्क्रीन पे ये नंबर अवेलेबल है जिसमें 9873442971, ये मिस्टर नरेंद्र यादव सर का नंबर है। 9667519002 मिस्टर कपिल यादव सर का नंबर है एंड 9958548641 ये हमारा नंबर है। आप इन तीनों नंबर पे कांटेक्ट करके जो भी क्वेरी हो आपकी Yamuna expressway से परचेजिंग के रिलेटेड या फिर Greater Noida में परचेजिंग से रिलेटेड या किसी अपडेशन की, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप हमारे ऑफिस भी आ सकते हैं। हमारा Office Address है AC-14P Ansal Golf Link-1 Adjoining Yamuna Expressway Authority, Greater Noida. Most welcome है आपका। आप हमारे ऑफिस आइए, जो भी डाउट होता है उसको क्लियर करने के साथ साथ एक बार लोकेशन पे जाइए। बहुत कुछ है लोकेशन पे आप देखने के लिए। पहले आज से 2-3 साल पहले तक जब लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे थे तो उनके पास उतना सब कुछ देखने के लिए नहीं था लोकेशन पे, तो वो देखने भी नहीं जाते थे, बहुत रेयर ही कोई जाता था देखने। आज आपके पास ये मौका है कि अगर आप आज कुछ देखना चाहते हो, लोकेशन पे प्लॉट देखना चाहते हो, सेक्टर का डेवलपमेंट देखना चाहते हो, ब्लॉक का डेवलपमेंट देखना चाहते हो, तो आप लोकेशन पे जाके ये सारी चीज़ें देख सकते हो। तो आप घर बैठे बैठे डिसीजन लेने में अगर आपको एक तरह से डाउट है, चीज़ें क्लियर नहीं है, तो आप निकलें और आप जाके लोकेशन देखें, सारी चीज़ें वहीं से आपको क्लियर होना शुरू हो जाएगी कि कितना टाइम और डेवलपमेंट में लगे और कितने टाइम में आगे और क्या-क्या चीज़ें होंगी। ये आप जब देखोगे लोकेशन पे तो सारी चीज़ें आपको खुद ही क्लियर हो जाएगी। तो ज़रूर से आप विजिट करें। साथ ही हमारा official YouTube channel Yamuna express Gurudev real estate को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह से और भी सारी अपडेट, अभी तो बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारी अपडेट, बहुत सारी डेवलपमेंट की न्यूज़ आपके साथ शेयर करना है, तो इसी तरह से हम लेकर सारी अपडेट हाजिर होते रहेंगे। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहे। साथ ही हमसे ज़रूर कांटेक्ट करिए किसी भी तरह की क्वेरी के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक और नई अपडेट्स के साथ। Thank you so much.